हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। NCERT की तरफ से तीन नए विज्ञापन जारी किए गए हैं। प्रारंभिक शिक्षा विभाग और अध्यापक शिक्षा विभाग की तरफ से ये vacancy आई है। इसमें जो है कोई भी टीचर ट्रेनिंग नहीं मांगा गया है, केवल मास्टर डिग्री आप सब्जेक्ट में हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। कोई एप्लीकेशन फ़ीस भी नहीं देनी है, ना ही कोई परीक्षा होगी। आयु सीमा जो है फोर्टी ईयर है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नॉर्म्स के अकॉर्डिंग जो है आयु सीमा में छूट भी दी गई है। चलिए देख लेते हैं, तीनों विज्ञापन इसी वीडियो में कवर करेंगे। जो भी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई करना चाहेंगे तो ध्यान से वीडियो देखिएगा। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद NCERT। यहाँ से vacancy जो है आती ही रहती है। यहाँ अनाउंसमेंट सेक्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होता है और vacancy सेक्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। तो सबसे पहले जो vacancy है प्रारंभिक शिक्षा विभाग 13 नवंबर 2024 की है। दूसरा जो विज्ञापन है अध्यापक शिक्षा विभाग की तरफ से 25 नवंबर 2024 को जारी किया गया है। तीसरा जो विज्ञापन है, ठीक है, the department of education in social science की तरफ से। अब चलिए एक एक करके जो है तीनों विज्ञापन देख लेते हैं। सबसे पहला जो विज्ञापन जो कि अध्यापक शिक्षा विभाग की तरफ से 25 नवंबर 2024 को जारी किया गया है, इसमें शिक्षा में नवाचार पद्धतियों और प्रयोगों पर विद्यालयों और अध्यापक शिक्षा संस्थानों के लिए प्रोत्साहन हेतु जो है यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए तो मास्टर डिग्री एजुकेशन में आपने की है, साइंस में की है, सोशल साइंस के किसी भी विषय से की। सोशल साइंस में तो बहुत सारे जो है सब्जेक्ट रहते हैं, history, geography, political science, economics, ठीक है, किसी में भी, psychology, सोशियोलॉजी, ह्यूमैनिटीज़ में। तो आपकी जो है मास्टर डिग्री में आपने 55% या इससे अधिक मार्क्स गेन किए हैं, जो भी जनरल कैटेगरी के हैं, ओबीसी के हैं। बाकी जो है S C, S T, P W D candidate उनको जो है 50% मार्क्स के साथ में यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बी एड, बी एल एड ये सब जो है इन्होंने डिजायरेबल में रखा है। P H D, M Phil in education ये आपने नहीं भी किया है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं मास्टर डिग्री के साथ में, ठीक है। इसमें जो है आयु सीमा 40 साल है और 5 साल की छूट जो है S C, S T, P W D female candidate को रहने वाली है। यहाँ पर जो है SALARY केवल मास्टर डिग्री किया है तो 35,000 पर मंथ जो है SALARY रहेगी, और जिन्होंने नेट क्वालिफाई किया है मास्टर डिग्री के साथ में तो उनकी 37,000 इसमें SALARY रहने वाली है। दूसरा जो NOTIFICATION प्रारंभिक शिक्षा विभाग की तरफ से है, देखिए तीनों में बिल्कुल एग्जाम नहीं है, केवल परीक्षा है। वॉक इन इंटरव्यू के लिए आप लोगों को जो जगह बताई जाएगी, जो date बताई जाएगी, उस समय पहुंचना है। जूनियर प्रोजेक्ट फेलोशिप इंग्लिश के लिए। इसमें जो सब्जेक्ट क्या है कि अगर मास्टर डिग्री आपने इंग्लिश में किया है या जर्नलिज्म सब्जेक्ट में किया है 55% मार्क्स के साथ में जनरल कैटेगरी के लिए, एस सी एस टी और पी एच के लिए 50% मार्क्स चाहिए, बस इतना ही मांग रहे हैं, ठीक है। कंप्यूटर की नॉलेज है तो अच्छी बात है, नहीं भी है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें भी आयु सीमा 40 ईयर है और इसमें नेट क्वालिफाई जो कैंडिडेट हैं तो उनको 37,000 पर मंथ सैलरी रहेगी। नॉन नेट वाले 35,000 पर मंथ सैलरी इसमें रहने वाली है। जूनियर प्रोजेक्ट फेलो की ये पद है और नंबर ऑफ vacancy इसमें एक है। नेक्स्ट जो vacancy है थर्ड, जो कि social science, the department of education social science की तरफ से है। इसमें जो है मास्टर डिग्री सोशल साइंस के किसी भी सब्जेक्ट में, हिस्ट्री में, पॉलिटिकल साइंस में, geography में, इकोनॉमिक्स में या कॉमर्स वाले कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं। इसमें 55% या इससे अधिक मार्क्स के साथ में S C S T P H candidate को 50% मार्क्स जो है मास्टर डिग्री में होने ज़रूरी हैं। बस ये जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो चाहिए वो आप अगर पूरा कर रहे हैं तो ही आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एक और बात, अगर आपकी मार्कशीट आपके हाथ में नहीं है, यानी कि अभी आप समय है आप कि आपकी मार्कशीट आपके पास अभी पहुँची नहीं है, तो ऐसे कैंडिडेट आवेदन ना करें। 40 ईयर तक के कैंडिडेट इसमें भी जो आवेदन कर सकते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नॉर्म्स के अकॉर्डिंग आयु सीमा में छूट रहेगी, 5 साल की छूट रहती है। इसमें पद जो है जूनियर प्रोजेक्ट फेलो का एक पद है और नॉन नेट 35,000 और नेट क्वालिफाई है, पीएचडी है तो 37,000, ठीक है। तो ये तीनों ही विज्ञापन मैंने आप लोगों को बता दिए हैं, क्वालिफिकेशन बता दी है। आप देख लेते हैं कैसे जो है इसमें वॉक इन इंटरव्यू के लिए जाना है, खुला साक्षात्कार वॉक इन इंटरव्यू के लिए जो फर्स्ट प्रारंभिक शिक्षा विभाग की तरफ से है, जूनियर प्रोजेक्ट फेलो इंग्लिश के लिए या फिर जर्नलिज्म सब्जेक्ट के लिए। तो इसमें आपको क्या करना है, अपने साथ जो है रिज्यूम या बायोडेटा, जितने भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट हैं आपके, सेल्फ अटेस्टेड फ़ोटोकॉपी के साथ में फ़ोटोग्राफ भी जो है लेके जाएं। इंटरव्यू के समय आपको पहुंचना है। कब है इंटरव्यू की date? तो 2 दिसंबर 2024 को है 11 बजे। कहाँ पर है? रजिस्ट्रेशन टाइम जो है 9:30 से 11 बजे तक रहेगा। आपको पहुंचना है G B Pant block 4 floor, floor room number 421, department of elementary education. यहाँ पर तो रजिस्ट्रेशन हो जाएगा आपका, ठीक है, और आपका इंटरव्यू लिया जाएगा इस जगह पर, department of elementary education D E E, fourth floor room number 406, G B Pant block, N C R T Shri Aurobindo Marg, new Delhi 16, ठीक है। तो इस जगह पर आपको इंटरव्यू के लिए पहुंचना है। तो बस अपने जो है ओरिजिनल, अ, डॉक्यूमेंट, उनकी एक एक फ़ोटो कॉपी विद फ़ोटो और अपना बायोडेटा इसके साथ में यहाँ पहुँच जाएं।
अध्यापक शिक्षा विभाग की तरफ से जो vacancy थी, जिसमें मास्टर डिग्री एजुकेशन में या साइंस में या सोशल साइंस के किसी विषय में या ह्यूमैनिटीज़ में किया है, तो यहाँ पर जो है आप लोगों को यहाँ पर भी 2 दिसंबर 2024 को साढ़े दस बजे आपको पहुँचना है। Department of teacher education, third floor, Zakir Hussain खंड, NCERT, न्यू दिल्ली। ठीक है, न्यू दिल्ली में ही जो है यहाँ job लोकेशन रहेगी। उसके बाद जो है जो तीसरा विज्ञापन है, जिसमें मास्टर डिग्री सोशल साइंस के किसी विषय में, तो इसमें जो है आप लोगों को साढ़े दस बजे पहुंचना है। Room number four, third floor, Janaki Amal block, NCERT, Shri Aurobindo Marg, New Delhi 16। ठीक है, इसमें इंटरव्यू की date जो है वो कब रहेगी, तो इंटरव्यू की date जो है वो 4 दिसंबर 2024 को है, 11 बजे। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बता दूँ कि ये जो वैकेंसीज़ हैं ये प्रोजेक्ट के तहत आती हैं और जैसे ही प्रोजेक्ट complete हो जाता है तब तक जो है आप लोगों को यहाँ पर रखते हैं। नेक्स्ट अगला जो प्रोजेक्ट आता है आप तुरंत जो है उसमें अप्लाई कर दें। ठीक है, इंटरव्यू के द्वारा ही जो है इसमें सिलेक्शन होते रहते हैं, पूरे साल भर जो है यहाँ पर vacancy आती रहती है। जो भी कैंडिडेट गवर्नमेंट job की तैयारी कर रहे हैं और 4 या 5 मंथ के लिए जो है अर्न करना चाहते हैं या फिर job की जो है अर्जेंट ज़रूरत है, तो बिल्कुल यहाँ पर आप लोगों को अप्लाई करना चाहिए। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.